उनका सोच, कॉंग्रेस पार्टी की सोच, एक छोटी सोच नहीं थी, उनका नजरिया आगे के लिए था, भविश्य के लिए था, आपकी मजबूती के लिए था, इसलिए वो ये निर्ने ले पाईं, और उन्ही की तरह, कॉंग्रेस पार्टी के जितने भी बड़े बड़े न यहां उनेता रहे, जैये जवाल्ला नेहरु थे, चाहे इंदीरम्मा थी, जए उनके बाद मन् मोहन सिंघी थे, राहुल जी है और तलंगाना के तमाम नेता हैं, आगे की सुचते हैं और आपकी भलाई के लिए सुचते हैं, और इसी सोच के लिए, इसी सोच के जरिये आपके प्रदेश को मजबूत बताने की बात करते हैं इंदिरा गांदिगारू राजीव गांदिगारू राहुल गांदिगारू तूर चूपतो देशम मंची कोसाउं समाजम मंची कोसाउं प्रजलो कोसाउं मंची कोसाउं निर्नेया थिसकुण्टारो प्रजला आकांशे कोसाउं निर्नेया थिसकुण्टारो मा थल्ली सोनिया इस सोच का प्रमाण ये है कि उनके कारिकाल में बड़ी-बड़ी संस्थाएं बनी आपकी भलाई के लिए आई-ई-टी आई-ए-म एम ऐसी संस्थाएं बनी आपका विकास हुआ तो आप आगे बढ़ पाए तो जो कॉंग्रेस की सरकारे बनी वो जनता की सरकारे थी वो आपको मजबूत बनाने के लिए बनी और उनमें दोनों चीज थी नजरिया और नियत अब जब हम नियत की बात करते हैं तो जितने भी काम होते हैं सरकार बिगैर सही नियत के वो काम करती नहीं है अगर सरकार की नियत ये हो कि आपको लूटना है और सिर्फ सत्ता में रहकर भष्टाचार करना है तो वो भलाई के काम नहीं कर पाती तो आज हम सब इस मंच पे खड़े हैं और आपके सामने खड़े होकर हमने ये बात कही है कि तलंगाना के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने एक रोड मैप एक विजन बनाया है ये रोज हूँ लिए गारेंटी लाए है गारेंटी क्या है गारेंटी वो चीज़े हैं जो हम आज आपको बताना चाहते हैं कि हम आपके लिए करेंगे और जितने भी कॉंग्रेस के प्रदेश हैं, जिनमें हमने ऐसे गारंटी सामने रखें, उनमें हमने वो काम अभी से शुरू कर लिया है मेरी बहने यहाँ बेठी हैं, आप डिन रात मेहनत करती हैं, मैं जानती हूँ और पूरे समाज का जो बोज है आप अपने कंदों पर लेते हैं, बच्चों की परवरिश, घर की देखबाल, उसके साथ-साथ बाहर जाके काम करना, खेती में महनत करना, या कोई नौकरी हो तो वहाँ नौकरी करना, ये सब आप करती हैं और आज आप कितनी मेंगाई का सामना कर रही हैं, चाहे गास का सिलिंडर हो, चाहे तेल हो, चाहे कुछ भी हो, जब आपको खरीदने जाना होता है, तो आपको दस बार सोचना पड़ता है, कि हम ये खरीट पाएंगे, घर ला पाएंगे की नहीं, कोई घर पे बिमार पड़ता है, तो आपके दिल में ये बात आती है, कि दवाईयां कैसे खरीदेंगे, उनका इलाज कैसे कर वाएंगे, अक्कलू चेलेलू, मी जीवितालू यद्ट्या कस्टंगा जरूतुना यो नाप तेलसू, मीरू पिल्लेली पेंचाले, इंटी अन्नी तरल पेरूतुन नहीं, मीर इंटी के ये सामान गोलानो ना, मीको चाला कस्टत्रम आइपोतुन जेपी, में कमनिस्तुन नमू, और ये सब महनत, ये संघर्ष, इन संकटों का सामना, आप इसलिए करती हैं, ता कि आपके बच्चे बढ़े होकर अपना भविष्य ब लेकिन यहां आज परिस्थिती ये है कि 40,000,000 युगा बेरोजगार हैं, कानी युरस तेलेंगान लो परिस्देंटे, नालबाई लक्षल मंदी में पिलालू, नालबाई लक्षल मंदी में पिलालकी, निरुद्यों को लगा तेलेंगान लो निल्चि पोईन विश्य ने मन कानी रोज लक्षल उद्यों काले गाउन ना बेरेस पर्टी उद्यों को लो निम्पले ने विश्य हूँ, मिरु गमनी चाली और स्थिती ये है कि भरतियों में भी भ्रष्टाचार है, एक बच्ची ने आत्महत्या की और उस पर भी सवाल उठाया गया कि उसने अप्लिकेशन ही नहीं भरा था, ये पर स्थितिया है कि जो संकट है, जो युवाओं का दर्द है, उसे समझने और सुलजाने के बजाए उन पर उंगलियां उठाई जाती हैं, लेकिन रोजगार नहीं दिये जाते, आपके लिए आपके विकास के लिए काम नहीं किया जाता। पर उसमानिया जैसी उनिवर्स्टी में अध्यापकों और पैसों की कमी है, एक भी नई सरकारी उनिवर्स्टी नहीं बनाई गई, इनके पूरे कारिकाल में आप देखेंगे, तो सिर्फ प्राइवेट उनिवर्स्टी यां बनी हैं, और उन में से आधी इनी के नेताओं की है, ताकि आपको फीज बड़ी-बड़ी भरनी पड़ें, लेकिन आपके लिए साही सो विधा नहीं बने हैं, उसमानिया लांट उनिवर्स्टी लो टीचिंग नॉन टीचिंग फाकल्टी की रेकूट्मेंट चरग लेदू, प्राइवेट उनिवर्स्टी उनिवर्स्टी इसलिए युवाओ के लिए हमारी जो गारेंटी है, उसमें हमने कहा है कि तलंगाना अंदोलन के शहीदों के परिवार को एक सरकारी नौकरी दिल्वाएंगे, उनके माता-पिताया पत्नी को 25,000 रुपी, रुपे मानसिक पेंशन मिलेगा, दो लाग खाली सरकारी पद हैं, उनको हम एक साल के अंदर अंदर भरेंगे, और बेरोजगार युवाओं को 4,000 रुपे प्रति माँ बेरोजगारी का भद्ता मिलेगा, गल्फ देशों में रोजगार की संभावना, को मजबूत करने के लिए स्पेशल गल्फ सेल बनाया जाएगा जो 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 लोग गल्फ के देशों में काम करने के लिए जाएंगे उनके लिए एक स्पेशल गल्फ सेल बनाया जाएगा आज मेरे किसान भाईयों की परिस्तिती बहुत ही सर्मनाक है चाहे पेट्रोल हो डीजल हो खाध हो हर चीज पर खर्चा बढ़ गया है आपके कर्ज बढ़ गये हैं और सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं मिलती इरोज राईतुल फर सिर्टलंगान लो धैनियांगा मारिंदी व्यवसायन की संबन्धियंच अन्नी इन्पुट्स लो पेट्रोल उटिजलों सीट्जों लेवर अन्नी तरवलों परिगी नहीं इई ब्यारस प्रभुत्तों राईतुल को सम यह मी चेड़न लेदू खेती से कमाना मुश्किल हो गया है और किसान परिशान और त्रस्त है व्यवसायन इंची आदायों यह ब्यारस प्रभुत्तों लो तकी पोईंदी इसलिए हमने यह तै किया है कि हम MSP को बढ़ाएंगे और इसकी हम आपको गयारेंटी देते हैं अंदकोस में राबो एक कॉंग्रेस वबुत्तों लो मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP पेंची वबोत्तों यह पिने मना जैस्तनानू अधान के लिए 2500 रुपे, मक्का के लिए 2500 रुपे, सोया बीन के लिए 4400 रुपे, गन्ना के लिए 4000 रुपे अन्नी व्यवसाय पंटल की MSP 25 इस्तमू वरिदानियान की 25 उंदलू सोया की 23 उंदलू शुगर केन की 40 वेल रुपाय लिवो बोत जेपिने मना जयस्तनानू अरहर की 6,700 रुपे और कॉटन की 6,500 रुपे किसानों के लिए 2,000,000 रुपे तक कर्ज माफ किये जाएंगे इंदर अम्मा रायतू भरोसा योजना के तहत किसानों के लिए 15,000 रुपे प्रती एकर दिया जाएगा और मन्रेगा में जो रेजिस्टर्ड मजदूर हैं उन्हें हर साल 12,000 रुपे मिलेंगे मेरे ब्यानों और मेरे भाईयों ये जो आपका क्षेत्र है ये आदिवासी बाहूल क्षेत्र है और आप तो जानते ही हैं कि इंद्रा जी के दिल में आपके लिए एक बहुत खास जगे थी। इप्रांतन लो गिरिजन लो आदिवासी लो पेद्ध्य संकेलो उन्टरू इंद्रा गांदिगारू गिरिजन लो आदिवासी लकी यंत प्रेमिस उन्रो मी कुद्धेल स्वन ये पने मने जस्तानू ये रिष्टा जो उनके साथ आपने जोड़ा था एक आदर का रिष्टा था श्रद्धा का रिष्टा था। उनके दिल में आपके लिए आदर थी अथा आपके लिए श्रद्धा थी और वो हमेशा ये चाहती थी कि आपकी संस्कृती को बचाया जाए और बढ़ाया जाए वो हमेशा कहती थी कि आदिवासी संस्कृती ही दुनिया की सबसे आधुने और सबसे आगे सोचने वाली संस इंदीरा गांदीगारु लेकिन अफसोस की बात है कि आज आपके अधिकार छीने जा रहे हैं ये रोजू आदिवासिला गिरिजेनला हक लू इप ये प्रबुत्व पेटलू लाग कुंटून जे पिने माना जिसनानू जब रनापको जमीन से बेद दखल किया जा रहा है मी भूमन निंची मिमन यलग प्रबुत्व पर्बुत्व